हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल स्टॉक बाज़ार पर। तो दोस्तों, आपने ये जो शख्स आपको यहाँ शो हो रहे हैं, जो भी मार्केट में इन्वेस्ट करता है, ट्रेड करता है या डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से मार्केट से थोड़ा भी रिलेटेड है ना, तो वो इनको जानता ही होगा। तो इनको क्या कहते हैं, इनका नाम है rakesh jhunjhunwala. तो rakesh jhunjhunwala जी के कुछ पाँच ऐसे लेसन हैं जो कि उनकी investing को सुपर हिट बनाते हैं, मतलब उनकी जो investing के जो क्राइटेरिया उनको फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो वो ऐसे क्या पाँच लेसन हैं जो राकेश जी अपने, अपने खुद जिस भी स्टॉक में वो इन्वेस्ट करते हैं उसके लिए यूज़ करते हैं। तो वो पाँच लेसन हम rakesh jhunjhunwala जी से यहाँ सीखने वाले हैं। वो तो अभी नहीं है दुर्भाग्यवश, लेकिन हम इनसे जो इनके पाँच लेसन हैं investing के वो हम यहाँ सीखने वाले हैं। तो आइए चलते हैं, हमारा पहला लेसन जो होने वाला है, तो पहला लेसन जो यहाँ होने वाला है वो है लॉन्ग टर्म विजन। तो दोस्तों, आजकल जितने भी हमारे जो न्यू इन्वेस्टर हैं, जो बिगिनर इन्वेस्टर हैं, उनको चाहिए कम टाइम में पैसा, दो महीने, चार महीने, ज़्यादा से ज़्यादा वो छः महीने तक टिक पाएंगे और उससे ज़्यादा एक साल तक। तो लॉन्ग टर्म का मतलब नहीं होता। लॉन्ग टर्म का मतलब होता है दस साल की investment हो गई, बीस साल की। जैसे कि आपने वॉरेन बफे को देखा होगा, उनकी भी जो investment है काफ़ी, वो तो बेचते ही नहीं है, मतलब होल्ड करके रखते रहते हैं। अगर उसमें फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव है, उसके फंडामेंटल अच्छे हैं, तो उसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके ही रखते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, Jhunjhunwala believe that in the power of holding quality stocks for the long term, his investment in Titan which grew multifold over decades is a testament to his patience and faith in solid business. तो दोस्तों, जब भी ये स्टॉक लेते थे ना, क्वालिटी स्टॉक, ऐसे ही कोई पैनी वैनी स्टॉक या बिना फंडामेंटल लॉस मेकिंग, इनमें नहीं, कोई जो भी एक क्वालिटी स्टॉक्स ये ढूंढते थे। ये लोग हमारी तरह मल्टीपल साल में ऐसे ट्रेड, मतलब महीने में जैसे हम लोग लेते हैं महीने, जैसे तीस दिन का महीना होता तो हम लेते हैं चालीस ट्रेड, तो इन लोगों का ऐसा नहीं होता। ये लोग क्या करते हैं, जैसे तीस दिन का महीना है ना, तो दो तीन ट्रेड लेंगे, क्योंकि साल में ये कम ट्रेड लेते हैं, जिसकी वजह से इनका जो लॉस का वो, अ, जो रिस्क रिवॉर्ड है वो मैनेज हो पाता है, ठीक है। तो इनकी जैसे investment थी टाइटन में, उन उसने मल्टीफोल्ड डेकेड्स में काफ़ी साल बाद इन्हों-, इन्होंने होल्ड करके रखा था, उसके बाद मल्टीफोल्ड रिटर्न हमें यहाँ देखने को मिल गए थे टाइटन में, ठीक है। तो जो कि इनके पेशेंस और बिजनेस पे फेथ था, ट्रस्ट था कि जो मैंने कंपनी चुनी है उसका आगे जाके हमें यहाँ पे फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव है, अच्छी ग्रोथ है। तो ये सब जो होता है लॉन्ग टर्म विजन होता है। ये जो छोटे इन्वेस्टर होते हैं ये सब नहीं, ये इनको बस छः महीने में एक साल में पैसा चाहिए होता है, ठीक है। तो पहला लेसन हमने यहाँ क्या सोचा, लॉन्ग टर्म विजन, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म विजन होना चाहिए। अगर इन्वेस्ट किया है अच्छे फंडामेंटल के लिए, फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव के लिए कि ग्रोथ है आने वाले टाइम में, तो आपको वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे एक और एग्जांपल है, मैं बताता, लेकिन अभी ज़्यादा टाइम हो जाएगा सारे लेसन कवर करने में, तो मैं किसी और दिन बताऊंगा, ठीक है। तो चलते हैं हमारे सेकंड लेसन पे। तो सेकंड लेसन जो यहाँ पे है Conviction in your invest investment, इसका मतलब क्या है? He always emphasized that once you done through thorough research and believe in a company, you should have the courage to hold on to it even volatile market. ठीक है, तो दोस्तों इसका मतलब क्या है? तो इसका साफ मतलब ये है कि मान लीजिए आपने किसी भी कंपनी एक थोरो रिसर्च करी हर तरीके से, फंडामेंटल, टेक्निकल, आपने गवर्नमेंट की उससे क्या रिलेटेड स्कीम है और या फिर क्रूड ऑयल का कोई इम्पैक्ट तो नहीं पड़ रहा उस पर, तो मतलब आपने सारे सेंटीमेंट जो भी हैं सब कुछ देख के उस पर्टिकुलर स्टॉक में यार इन्वेस्ट किया है। ठीक है, तो अब ना आपको मार्केट अगर हल्का सा भी वॉलेटाइल हो जाती है ना, तो आपको फिर डरना नहीं है, क्योंकि कभी-कभी मार्केट जो है वॉलेटाइल हो जाती है, कभी हज़ार पॉइंट ऊपर कभी हज़ार पॉइंट नीचे, तो उसमें जो है ना पोर्टफोलियो भी नीचे आता है सबका। तो उसमें जो है जो नए इन्वेस्टर होते हैं, बिगिनर इन्वेस्टर होते हैं, वो लोग डर जाते हैं। तो वो लोग डर जाते हैं जिस वजह से वो अपनी जो होल्डिंग्स हैं उनको बेच देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं किया करना है। ठीक है, तो चाहे कितनी भी वॉलेटाइल मार्केट हो, अगर आपको कन्विक्शन है, आपने अपनी रिसर्च पे भरोसा है, थोरो थोरो रिसर्च करिए आपने, तो आपको वेट करना है पेशेंटली। मार्केट वॉलेटाइल है, कुछ दिन रहेगा, वापस स्टैंड स्ट्रॉन्ग होगा। ठीक है, तो ये हमारा सेकंड लेसन था। आपकी जो रिसर्च है उस पर आपको डटे रहना है, मतलब अ, मन नहीं बदल लेना है कि नहीं नहीं ये लॉस में हो जाएगा। एक बार रिसर्च कर ली, इन्वेस्ट कर दिया, तो आपको होल्ड करना पड़ेगा till your stop loss reaches. ठीक है, तो दोस्तों नेक्स्ट हमारा जो लेसन होने वाला है, जैसे कि यहाँ देखिए जो राकेश जी हैं उन्होंने क्या कहा था, stay optimistic about India, a firm believer in India's growth story. तो उन्होंने इंडिया की जो ग्रोथ की स्टोरी है उस पर बिलीव किया। Jhunjhunwala ji consistently invested in the sector that were poised to benefit from the country's economic rise. तो उन्होंने उस, उस सेक्टर पे यहाँ पे, अ, मतलब इन्वेस्ट किया, उन सेक्टर पे जिसमें कंट्री ग्रो होगी, कंट्री ग्रो होगी जिस सेक्टर में भी, तो उससे जो कंपनियाँ हैं वो भी ग्रो होंगी। तो वो, वो कंपनियों में इन्होंने इन्वेस्ट किया जो कि इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है, कंट्री की इकोनॉमिक्स से जो भी कंपनियाँ रिलेटेड हैं वो, क्योंकि जब, अ, कंट्री की मतलब उन्होंने भरोसा दिखाया कि कंट्री ग्रोथ करेगी तो ऑब्वियसली कंट्री की इकोनॉमी भी बढ़ेगी। इकोनॉमी बढ़ने में जिस जिस, अ, मतलब सेक्टर का यहाँ पे योगदान होगा, उन्होंने उन उन सेक्टर पे यहाँ पे जो है इन्वेस्ट किया और उनके सक्सेसफुल investment यहाँ पे रहे हैं। ठीक है, तो ठीक है, हमने यहाँ तक अभी तक तीन लेसन rakesh Jhunjhunwala जी से सीख लिए हैं। हम चलते हैं फोर्थ पे। ठीक है, तो फोर्थ लेसन हमारा यहाँ होने वाला है लर्न फ्रॉम फेलियर।
Rakesh Jhunjhunwala faced setback in his career but always considered a failure as a valuable teacher. देखो, आपको सब लोग यही बताते हैं कि ज़िंदगी में ना फेलियर आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो फेलियर के बिना सक्सेस नहीं मिलती। सक्सेस के अगर पाथ पे जाते हैं तो सबसे पहले फेलियर मिलता है, उनसे सीखना होता है, फिर अगली बार उन गलती को रिपीट नहीं करना होता है और वो एक स्टेप की तरह होता है, इन स्टेप को ऊपर चढ़ चढ़ के आप सक्सेस की सीढ़ी तक पहुंचते हैं। तो दोस्तों इसी तरह इन्होंने बताया कि वो अपने फेलियर से लड़ते थे, उनसे सीखते थे, समझते थे और आगे वो गलती नहीं दोहराते थे, ठीक है। He openly shared how some of his investment went wrong and the lesson he learned from them, urging others continuously improving. तो इन्होंने मतलब जैसे मार्केट में गलतियां क्या होती हैं कि कभी-कभी जो है ना गलत स्टॉक पिक हो जाते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, उससे कैसे बचना होता है, हमें अपना जो स्टॉप लॉस हमने लगाया होता है ना उसको हमें पूरी इज्जत देनी होती है। तो हमने जो स्टॉप लॉस लगाया हमें सही टाइम पे सही वक्त पे वहाँ से निकलना होता है उस पर्टिकुलर स्टॉक से। अगर हम उस पर्टिकुलर स्टॉक से नहीं निकलेंगे तो वो हमारा हो सकता है, जैसे आपको पता है वोडाफोन कितने पे था, सौ, दो सौ, तीन सौ के आसपास था, लेकिन अभी कितने पे चल रहा है, बारह पंद्रह। तो ऐसे ही आपका जो कैपिटल है वाइप आउट हो जाएगा अगर आप अपने फेलियर से नहीं सीखे। तो मान लीजिए आपने एक बार सीख लिया कि एक बार एक स्टॉक था कि वो मेरे स्टॉप लॉस से नीचे आया था तो वो गिरता ही चला गया, तो आपने यहाँ सीख लिया, गलती हो गई एक बार, कोई बात नहीं, लेकिन नेक्स्ट टाइम अपने स्टॉप लॉस को आप रिस्पेक्ट ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही गलतियों से सीखेंगे। तो इसी, इसी वजह से हमारा यहाँ पे राकेश जी ने यहाँ काफ़ी अच्छा पैसा कमाया अपनी गलतियों से सीख कर। तो इनका हमने फोर्थ लेसन भी समझ लिया है। हमारा जो लास्ट, लास्ट लेसन आता है, जो मैं कहूँगा आज के हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो वो है अडेप्टेबिलिटी is the key. तो इसका मतलब, अ, मतलब नहीं समझ आ रहा होगा काफ़ी लोगों को, तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, हर चीज़ टाइम के साथ जो है ना मतलब, अ, डेवलप होती रहती है, उसके डायनामिक चेंज हो रहते, होते रहते हैं। तो मतलब ever evolving, markets are ever evolving. Jhunjhunwala was known for his ability to adapt. He frequently studied new sectors, updated his strategies, embraced changes which kept him ahead of market regulations, market trends. तो दोस्तों इसका क्या मतलब है? तो इसका साफ मतलब ये है कि जो मार्केट्स है वो एवर इवॉल्विंग है। ये मार्केट बंद तो होने वाली नहीं, अगर मार्केट बंद हो गई तो सिंपल है, इकोनॉमी कंट्री बंद होएगी, ठीक है। तो झुनझुनवाला ने क्या कहा है, सॉरी झुनझुनवाला सर ने क्या कहा है, तो वो क्या करते थे, वो एबिलिटी थी उनके अंदर एक अडेप्ट करने की, न्यू सिचुएशन को अडेप्ट करने की। जैसे कि, अ, मार्केट जो है उनके, अ, हर तरह पे जो डायनेमिक्स हैं वो चेंज होते रहते हैं और वो नए नए सेक्टर पे स्टडी करते रहते थे और अपनी जो स्ट्रेटजीज जो मार्केट में अभी भी काम करता है। तो अगर आप जै, जैसे देखेंगे कि पहले चार्ट पैटर्न ज़्यादा काम करते थे, लेकिन आज के टाइम में चार्ट पैटर्न बहुत कम काम करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आपको टाइम के साथ साथ अपनी जो स्ट्रैटेजीज़ हैं उन पे वर्क करना पड़ेगा, उनमें एक अपडेट लाना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको अगर लेटेस्ट बताता हूँ तो अभी ट्रैप ट्रेडिंग काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई थी कि ब्रेकआउट के पास ट्रैप बनता था कि ब्रेकआउट हो रहा है, मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाएगी, लेकिन वहाँ ट्रैप होकर मार्केट पूरी तरीके से नीचे आ जाती थी। लेकिन अब क्या हो रहा है, मार्केट जैसे मैंने इस पॉइंट में बताया कि मार्केट के डायनेमिक जो है अब चेंज होते जा रहे हैं, ठीक है। जो स्ट्रैटेजीज़ हैं वो नहीं चल पा रही है, अपडेट होती जा रही है लगातार, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, अब क्या हो रहा है, अब ब्रेकआउट के पास भी यहाँ पे ट्रैप हो रहा है, रीटेस्ट के पास भी ट्रैप हो रहा है, और उसके बाद भी ट्रैप ही ट्रैप हो रहा है, ठीक है। तो मार्केट में आपको अपनी जो स्ट्रैटेजीज़ है उसको अपडेट करना ही पड़ेगा, ठीक है, तभी आप यहाँ पे कुछ कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे rakesh Jhunjhunwala सर के five lessons from Rakesh Jhunjhunwala for investing, हमने यहाँ इनके पांचों लेसन यहाँ देख लेके देख लिए हैं। और आपको ऐसे ही कुछ नॉलेजेबल वीडियो चाहिए हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और मैं अभी स्विंग ट्रेडिंग पे एक मास्टर कोर्स बनाने वाला हूँ, तो उसकी भी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा। कुछ बुक्स हैं मेरे पास जिनके पीडीएफ हैं, मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर सकता हूँ। उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ ये चैनल सब्सक्राइब करना है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल। धन्यवाद।